आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ credit b के बारे में कि अगर आप इस application से loan लेते हैं तो आपको कितना interest या फिर penalty charge आपको pay करना पड़ेगा अगर आप time से यह माई नहीं pay करते हैं तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो में last तक बने रहिएगा गाई जान बताना चाहेंगे आपको अगर आप credit b से loan लेते हैं तो आपको इसमें 1% से लेकर 5% तक आपको इसमें interest pay करना पड़ता है depend करता है कि जो आपने loan लिया है या उनके पास कितनी applications आई है loan लेने की आपका interest depend करेगा उनके पास loan लेने के लिए कितनी application आई है अगर वो application ज्यादा होती है तो आपको 5% तक loan pay करना पड़ सकता है लेकिन अगर वही applications कम हैं तो आपको 1% के आसपास जो है जो interest होता है वो देना पड़ेगा इसके लाबा अगर आप time से EMI pay नहीं करते हैं तो आपको 1% से लेकर 2% तक penalty चार्ज लगेगा आपके EMI amount का आपको जितना भी EMI amount होगा उसका जो 1% या 2% के हिसाब से आपको जो है penalty चार्ज लगेगा daily wise और इसको आप overdue भी करवा सकते हैं अगले दिन repayment के लिए call आता है उनसे कहकर आप इसको overdue करवा सकते हैं तो जानकारी अच्छी लगी हो लाइक करिएगा, subscribe करिएगा और घंटे का आइकन दवाईएगा नई updates के लिए